कहानी के शुरू में ही हमारी मुलाकात होती है फीमेल लीड नियान के साथ, जो कि एक ब्रिलियंट स्टूडेंट थी और दो तीन साल से लगातार कोशिश किए जा रही थी शहर के टॉप कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए। घर पे शॉर्ट सर्किट होने की वजह से उसे कैफ़े में जाना पड़ता है रिज़ल्ट देखने के लिए। वही हमारे मेल लीड गोजी यूएस से लौट रहा होता है। उसके पापा ने वहाँ उसे पढ़ाई के लिए भेजा था, पर उसे किसी भी चीज़ में कोई इंटरेस्ट नहीं थी। आके ही सबसे पहले वो अपने दोस्त से मिलता है। वो उसे सरप्राइज़ देना चाहता था, इसीलिए उसे कुछ भी नहीं बताया था। इसका नाम था येशिंग। ये भी पढ़ाई में बहुत अच्छा था, पर उससे भी अच्छा वो म्यूज़िक में था। वो मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता था, इसीलिए अपने पैशन को फॉलो नहीं कर पा रहा था। घर जाने से पहले गुजी कैफ़े जाके थोड़ा गेम खेलना चाहता था। ये तीनों एक ही कैफ़े में थे। नियान रिज़ल्ट देखने से पहले सारे भगवानों को याद कर लेती है, पर इस बार भी वो पास नहीं कर पाती। वो जब उदास होके जा रही थी, तब येशिंग उसे देखता है। शायद वो उसे पहले से जानता था। उसे उदास देख वो भी उसके पीछे जाने लगता है। रास्ते में एक बंदे के साथ धक्का लगा, धक्का लगने की वजह से नियान डब्बे के ऊपर गिर जाती है। फिर वो नीचे और डब्बा ऊपर। येशिंग बाहर आके नियान को चारों तरफ़ देखता है, पर वो उसे कहीं नहीं दिखती। उनके जाने के बाद नियान के पापा उसे लेने आते हैं। एक तरफ़ गुजी के पापा थे जो कि अपने बेटे पर हमेशा प्रेशर डालते थे। उसके घर लौट आने से वो बहुत ही ज़्यादा नाखुश थे। वो चाहते थे उनका बेटा यूएस से पढ़ाई कंप्लीट करके उनका बिज़नेस ज्वाइन करे, उनकी कंपनी संभाले। वही बेटा था जिसे इन सब में कोई इंटरेस्ट नहीं था। दोनों की आपस में बनती नहीं थी। जब भी बात करते थे दोनों में झगड़ा लग जाता था। वही दूसरी तरफ़ नियान के पापा थे जिन्हें अपनी बेटी से ज़्यादा उम्मीद नहीं थी। वो बस उसे खुश देखना चाहते थे, उसे स्वस्थ देखना चाहते थे। नियान को उदास देख के वो उसे समझाते हैं कि उसे इतनी प्रेशर लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर वो पास नहीं कर पाई तो कोई बात नहीं, पर नियान को उसी कॉलेज में जाना था, इसके लिए वो फिर से प्रिपरेशन लेना चाहती थी। लेकिन उसके पापा को इसी बात का डर था। डॉक्टर ने उनसे कहा था नियान के ऊपर किसी भी तरह का प्रेशर ना डालने के लिए या उसे भी प्रेशर ना लेने के लिए, क्योंकि इससे उसके दिमाग पर असर पड़ सकती थी, जो कि उसके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। नियान कभी भी कहीं भी बेहोश हो पड़ती थी। हालात कहीं और बिगड़ ना जाए, इसलिए डॉक्टर नियान के पापा से उसे किसी भी प्रकार के स्ट्रेस लेने से मना किए थे। पर नियान को वो कैसे स्ट्रेस लेने से मना करते, वो तो उनकी बात मान ही नहीं रही थी। अगर वो उसे पढ़ाई करने से मना करते तो वो शायद पागल हो जाती।
उन्हें तो कुछ समझ नहीं आ रहा था। ऐसे में नियान के पापा जिस कॉलेज में पढ़ते थे वहाँ के प्रिंसिपल चाहते थे कुछ टैलेंटेड स्टूडेंट्स को ढूंढ के उनके यहाँ मौका दिया जाए जो कि किसी रीज़न की वजह से पास नहीं कर पाए थे। अगले ही दिन नियान के घर एडमिशन लेटर आता है। नियान के पापा तो बहुत खुश थे, पर नियान को ज़रा सा भी खुशी नहीं मिलती। उसने कभी इस कॉलेज के बारे में सुना ही नहीं था, पर उसके पापा उसे याद दिला देते हैं कि उसके मॉम डैड भी उसी कॉलेज में पढ़ते थे। फिर भी नियान को ऐसे थर्ड ग्रेड कॉलेज में भर्ती नहीं होना था। उसके पापा के बहुत समझाने के बाद वो पहले उस कॉलेज का रिव्यू देखना चाहती है। उसे पता चलता है कि वहाँ पे बस लड़के पढ़ने जाते थे, एक भी लड़की नहीं थी वहाँ। फिर तो नियान को और भी नहीं जाना था वहाँ। वहाँ गुजी के पापा भी गुजी को उसी कॉलेज में भर्ती करवाना चाहते थे। वो भी उसी कॉलेज से पास आउट हुए थे। अब बेटा बिना पढ़े आवारागर्दी करता फिरे, इससे तो अच्छा था वो उस थर्ड ग्रेड कॉलेज में ही पढ़ता। कम से कम पढ़ाई ख़त्म करके वो उनके कंपनी में ज्वाइन तो करता। वो अपने सेक्रेटरी से कह के गुजी के रहने का बंदोबस्त करने के लिए बोलते हैं और उसके हर मूवमेंट्स की खबर उन्हें देने के लिए बोलते हैं। येशिंग को भी एडमिशन लेटर मिला था। वहाँ नियान के पापा कहते हैं उसके हॉस्पिटल का बिल चुकाते चुकाते उनके पास उतना पैसा नहीं है जिससे वो उसे अच्छे कॉलेज में भर्ती करेंगे। वो एक बार उनके कॉलेज में एडमिशन लेके तो देखे, अगर वो पास नहीं कर पाई तो वो फिर से टॉप कॉलेज में भर्ती होने के लिए प्रिपरेशन ले सकती है। ये आइडिया नियान को बहुत अच्छा लगता है। वो मन ही मन तय कर लेती है जानबूझ के फेल करने की। येशिंग अपनी बीमार माँ के लिए अपने लिए ज़्यादा सपने नहीं देखता था। वो इस अपॉर्चुनिटी को काम पे लगाना चाहता था। फ़िलहाल तो उसे इतने में ही खुश रहना था। अगले सीन में हम देखते हैं नियान के पापा उसे कॉलेज देने आते हैं। ये दोनों भी आ चुके थे। सारे लड़के नियान को ऐसे देखने लगते हैं जैसे ज़िंदगी में पहली बार किसी लड़की को देखा हो। अचानक से एक बंदा दौड़ के जाते वक्त नियान का बैग नीचे गिरा देता है। ये बंदा भी उसका पीछा करते हुए जा रहा था। नियान का बैग गिरा हुआ देख के भी उठाता नहीं है वो, ऐसे लुक दे के चला जाता है। फिर येशिंग आके उसका बैग उठाता है। उसकी बातें सुन के नियान को लगता है चलो कोई तो एक बंदा मिला जो नॉर्मल है यहाँ पर। पर नियान उससे बात करने में झिझक रही थी तो वो वहाँ से चली जाती है। ये बंदा फिर से किसी को बुली कर रहा था। इसका नाम था जाओमिंग। गुजी को भी वो बुली करने वाला था, पर गुजी ही उसे सबक सिखा देता है। इस कॉलेज में नियान को लेके टोटल आठ लड़की भर्ती हुई थी, जो कि कॉलेज वालों के लिए बहुत ज़्यादा थे, क्योंकि इतने सालों में इतनी भी लड़कियां भर्ती नहीं हुई थी।
अगले सीन में हम देखते हैं येशिंग का रूममेट्स ये तीनों थे। उसे देख के तीनों को ही अच्छा लगता है। येशिंग था ही इतना चार्मिंग। वहाँ नियान के रूम में अभी भी वैसे कोई आया नहीं था। थोड़ी देर बाद ये आती है। इसका नाम था यूशी। नियान को देख के वो इतनी खुश होती है कि उसे पहली दफ़ा में ही बेस्ट फ्रेंड का दर्जा दे देती है। योशी को देख के नियान के पापा भी निश्चिंत होते हैं। बाद में योशी नियान को कॉलेज घुमा के दिखाने लगती है। वो यहाँ कुछ दिन पहले ही आ चुकी थी, इसीलिए उसे पता था कहाँ पे क्या है। अगले सीन में हम देखते हैं कैंटीन में येशिंग इन्हें देख के इनके लिए खाना दे के जाता है। योशी को येशिंग तो पसंद था ही, ऊपर से वो तो उसके दोस्त के बारे में भी, मतलब गूजी के बारे में भी जानती थी। उसके बारे में बात करते करते वो भी चला आता है। उसे देखते ही नियान को याद आ जाती है कि उसकी वजह से एक बार उसका एक्सीडेंट हो गया था, जिस वजह से वो एग्ज़ाम देने नहीं जा पाई थी। अब उसे सामने पाके वो थोड़ी ही ना उसे ऐसे ही जाने देती, सबके सामने वो उसे मुक्का मारती है। नियान के अंदर ज्वालामुखी फट रही थी, पर गूजी तो कुछ और ही कहता है। वो कहता है अगर उस दिन वो नहीं होता तो वो रास्ते में पड़ी पड़ी मर जाती। बाद में येशिंग उससे पूछने आता है कि बात क्या है। गूजी से हमें पता चलता है कि उस दिन वो एक बूढ़े आदमी को रोड क्रॉस करने दिया था और नियान अचानक से अपने साइकिल से नीचे गिर गई थी। वो तो बस उससे पूछने गया था और उससे उठने के लिए कहा था। उसकी सीरियस कंडीशन देख के उसने उसे हॉस्पिटल एडमिट किया था। अब गूजी ने बस इतना ही किया था, पर अगर वो उस दिन नियान के होश आने तक इंतज़ार करता तब शायद नियान उसे इतना गलत नहीं समझती। वहाँ कॉलेज में ये र्यूमर फैल जाती है कि नियान गूजी की एक्स गर्लफ्रेंड थी और अपने एक्स बॉयफ्रेंड को देख के नियान अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाई और उसे थप्पड़ लगा दिया। गूजी उन्हें ये सब बातें करते हुए सुन के उनके पास आता है और पूछता है कि किसने ये बात फैलाई। अब ना ही इन्होंने ये बात फैलाई थी और ना ही ये जानते थे। वहाँ जाओमिंग इनकम के लिए कुछ किताब लेके बैठा था बेचने के लिए, पर कोई उससे किताब नहीं लेना चाहता था। फिर वो डरा के धमका के एक दो किताब बेचता है। अच्छे अच्छे कलेक्शन देख के नियान भी कुछ किताब खरीदना चाहती थी, पर ऐसे में येशिंग के आ जाने पे ये लोग उसके चार्मिंग का इस्तेमाल करके सारे किताब बेच डालते हैं। इससे इनका तो फायदा हो जाता है, पर नियान को जो किताब चाहिए थी वो और नहीं थी। तब येशिंग उसे अपना वाला किताब देता है उसे पढ़ने के लिए। बाद में यूशी उसके दिमाग में घुसाती है कि शायद येशिंग उसे पसंद करता है। नियान ये बात मानना तो नहीं चाहती थी, पर मन ही मन वो खुश ज़रूर होती है।
थोड़ी देर बाद योशी नियान को उसके और गोजी के र्यूमर के बारे में बताती है। वहाँ गोजी पता लगाने के बाद उसे वो र्यूमर फैलाने वाला बंदा मिल ही जाता है। इसका नाम था हुआंग शाओ। इसका काम ही था कॉलेज में कुछ भी खबर हो तो वो सोशल मीडिया पे छोड़ देना। कुछ ही देर में नियान भी इसका पता लगाते हुए चली आती है। गोजी और नियान दोनों ही उसे ये खबर डिलीट करने के लिए बोलते हैं, पर दोनों में से कोई भी उसे ठीक ठाक क्लियर करके कुछ बताते नहीं है कि नियान ने गुजी को क्यों मारा था, इसीलिए वो भी इस खबर को डिलीट नहीं करना चाहता था। गुजी अपने पैसे और पावर से उसका मुंह बंद करना चाहता था, वही नियान उसे समझा के उसका मुंह बंद करना चाहती थी। दोनों के तरीके अलग अलग थे और इसी बात पे दोनों के बीच फिर से झगड़ा शुरू हो जाती है। इसी बात का फायदा उठाते हुए हुआंग शाओ वहां से कट लेता है और उसके पास न्यूज़ बनाने का मटेरियल भी मिल जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं गुजी के पापा चाहते थे वो उनके साथ उनके बिजनेस पार्टी में जाए और इस बार गुजी को ज़्यादा मनाना भी नहीं पड़ता, वो अपने आप से ही राज़ी हो जाता है जाने के लिए।